अब हम 11.9 प्रमे पर बात करने जा रहे हैं और यह प्रमे भी एक महत्पुर्णμη परिणाम हमारे सामने रखता रहता है। जो समनांतर रिखाऊं से सब्मंदित है। हमें दिया हुआ है कि तीन समनांतर रिखाएं हैं। आप देख रहे हैं तेकली स्याई से तीन सुन आप बनी होई जिंके नाम क्रम मृ ऑर ऀन और है और यह दो तीरेकर रिखाए ठीक और क्यू ने होई है जो इन्हे नहीं क्रमिषто दोनाप 750 बिन रहे होई है हमें दिया हुआ है कि यह जो रेखा P है वो इन तीनों रेखाओं से इस तरह से मिल रही है कि यह तीनों रेखाओं उस पर समान अंता खंड काटती है यानि G E बराबर E H है इस पकार से है कि तरिएक रेखा P पर वो दो समान अंता खंड काटती है यानि यह जो हिस्सा है वो इस इससे बराबर यह दिया हुआ है तो गणिती रूप से इसे हम लिखते है कि G E बराबर E H यह हमने यह लिखा है कि यह बात हमें दी गई है रेखा इस तरह से व्यवस्तित हैं कि इस तीरेक रेखा पर वो दो बराबर अंतर tolerant काड़ती है तो हमें सिद्ध् Где करना है हमें सिद्ध करना है कि यही िसमान अंतर रिखा है l m एल एन इस रेखाह इस रेखा क्यूपर भी समान अंतर Representative कारती है मैंने a b बिराबर 20 होगा यह हमें सिद्ध करना है तो आगे बढ़ने के पहले हम यहां पर एक और किरेंड बनाते हैं आर जो क्यू के समनांतर है और इसके द्वारे जो अंता खंड काटा जा रहा है इस रेखा पर जो अंता खंड काटा जा रहा है वो क्रमशन डी और एफ है यह हमने अपने से एक रशना कर ली सिद्ध करने के अब आप देखिए यह जो रेखा है आर वो क्यों के समनांतर है तो ऐसा करने से आप देखिए यहां पर दो चत्रभुज बन रहे हैं समनांतर रेखा है एक जोड़ा यह है और तीन समनांतर रेखा है तो इनके बनने से दो समनांतर चत्रभुज यह दिखाए पड़ रहा है वैसे तो एक और बन रहा है लेकिन हम इन दोनों के बात करेंगे कि समनांतर चत्रभुज D-E-B-A में आप देखिएगा कि D-A और E-B तो समनांतर है है यह पहले से दिया हुआ है पहले वाली शर्त में ही और हमने रशना से D-E और A-B को समनांतर बनाया है तो हम क्या सकते हैं कि चत्रभुज D-E-B-A एक समनांतर चत्रभुज होगा इस बात को लिख लिए हम चोंकि D-A समनांतर E-B, D-A समनांतर E-B-K E-B-K और D-E समनांतर A-B-K D-E समनांतर है A-B-K देखें इसे D-A समनांतर E-B और D-E समनांतर A-B इसलिए यह चत्रभुज D-E-B-A D-E-B-A एक समनांतर चत्रभुज होगा और समनांतर चत्रभुज होने के वज़े से इसके आमने सामने के भुज़ाएं बराबर भी होगी यानि कि आप कह सकते हैं कि D-E बराबर A-B या A-B बराबर D कैसा भी आप लिख ले ये एक प्रणाम हमको मिला कि D-E बराबर A-B ये कैसा प्रणाम है जिसका हम आगी उप्यूप करेंगे इसे हम चिन्नित कर ले एक कथन एक की रूप में फिर से देख लिजिए आप हमने D-E को A-B के बराबर कहा क्योंकि समनांतर चित्रभूज के आपने सामने के भुज़ाओं का जोड़ा है और इसलिए बराबर है ठीक ऐसे ही इस समनांतर चित्रभूज को देखिए E-F-C-B को चत्रभूज चत्रभूज E-F-C-B में E-F-C-B E-F-C-B यह जो नेले रेखाओं से बनी हुई आकरिती आपको देखिए चत्रभूज के हम उसकी बात कर रहा है E-F-C-B में E-B और F-C समनांतर है E-B समनांतर F-C यह दिया हुआ है कि E-B रेखा M का हिस्सा है और F-C रेखा N का हिस्सा है और चॉंकि दोनों समनांतर है जो यह दोनों देखा खंड भी समनांतर होंगे और ठीक इसी तरह से रच्णा में हमने कहा है कि R-Q के समनांतर है इसलिए उनके टुकडे E-F समनांतर होंगे बी-सी के और इसलिए आप देखिए कि इस चत्रभुज में यदि ये रेखा इसके समानांतर है और ये इसके समानांतर है तो ये समानांतर चत्रभुज हुआ तो इसका उप लिख सकते हैं इसलिए चत्रभुज EFCB EFCB एक समानांतर चत्रभुज होगा इसलिए आप क्या सकते हैं कि EF बराबर होगा BC के आप इसे लिख लें इसलिए EF बराबर होगा BC के समानांतर चित्रबूज के आमने सामने के बुजाएं समानांतर तो होते ही हैं बराबर भी होती है यह आपको एक कथन दो है इसको भी आप ध्यान में रखें अब आप देखिए हम इन दोनों त्रिभूजों पर थोड़ा गवर करें त्रिभूज GED यह उपर एक बना हुआ त्रिभूज है त्रिभूज GED और त्रिभूज ठीक उसके नीचे एक और त्रिभूज बन रहा है EFH EFH में और फिर से देखिए हम इन दोनों त्रिभूजों की बात कर रहा है इस त्रिभूज को हमने लिखा GED और इस त्रिभूज को लिखा EFH इन दोनों त्रिभूजों पर गौर कर गया हमें दिया हुआ है कि यह तीनों रेखाएं इस पर समान अंता खंड काटती है याने GE बराबर EH यह हमें दिया हुआ था तो इसको हम लेंगे इसका उप्योग करेंगे GE बराबर EH यह हम ले और दूसरी एक भुचा आप ले सकते हैं एक कोण हमें ले ले इस कोण को आप देखिए यह जो दोनों कोण है वह शीर्षा भी मुग कोण है तो कोण G-E-D कोण G-E-D बराबर कोण यह सामने का जो कोण है F-E-H आपने एक भुचा को दूसरी तृभुच की इस भुचा के बराबर बताया और उपर वाले तृभुच का यह जो कोण है उसको इस कोण के बराबर बताया अब एक और चीज हमें ढूननी है जिसे हम बराबर सिद्ध करें और कहा सकें कि तृभुच सरवांग सम है आप इसरीक रेखा इस परिस्यतिये में यहां जो बनने वाला कोण है और यहां बनने वाला कोण आप देखे यह एकांतर कोण का शेथ reps बनाता रहा रहे हैं ऑडिक digging कोड की इसलिए यहां पर बनने वाला एक अंतर कॉण भी बराबर होगा लिखेंगे इस कोड के बारे में इस कोड का नाम पढ दो सकते हैं आप जो आरंबिक शर्त है उसमें हमें दिया हुआ था दूत्रा दोनों सराल रिखाओं के काटने से यहां और यहां जो कोण बन रहे थे वो शिर्षा भी मुग कोण थे इन्हें हमने लिखा GED के रूप में और बराबर कोण बताया उसे FEH के रूप में तीसरा कोण हम इसे ले रह DGE और इसका हमने नाम लिया FHE या EHF यह दोनों कोण बराबर हो गए तो ऐसी स्थी में आप देखिए कि इस त्रिभुष के दो कोण और उनको बनाने वाले भुजा के करमशा बराबर हैं और इसलिए आप कहा सकते हैं दोनों त्रिभुष सर्वांग सम हैं तो यह कथर आप हम कहा सकते हैं कि यह जो दोनों त्रिभुष आपने लिये थे वो सर्वांग सम है तो इसे लिख ले त्रिभुष GED GED सर्वांग सम है त्रिभुज EFH के त्रिभुज EFH के और सर्वांग सम होने की सिती में आप कह सकते हैं कि बाकी जो अवेव हैं वो भी आपस बराबर होंगे और हमारा उद्देश था हम ED को FE के बराबर सिद्ध कर दे तो आप देख रहें कि इस त्रिभुज की भुजा ED इस वाले त्रिभुज की भुजा FE के बराबर है तो आप इसे लिख लें आप इस तरह से लिख सकते हैं DE इसलिए त्रिभुज के शेष अवेOW में से भुजा DE बराबर होगी भुजा EF के यह हमको प्रणाम मिला अब आप देखिए कि आपने पहले सिध्द किया हुआ है ये बराबर ये के साथ साथ आप लिख सकते हैं A B B B C ये आपको इहां पर मिल रहा है कि ये ये दोनों बराबर हैं तो जिनके ये बराबर हैं वो भी आपस बराबर होंगे यानि हमको प्राप्त हो रहा है A B B B C और यहीं हमें सिद्ध करना था देखिए ये हमें सिद्ध करना तो वो किसी और तीरक रेखा पर भी समान अंताखन काटेगी यही हमारा प्रमेथा और जो इस तरह से सिध्ध होता है हमने सीखा पहला चतुर्भुज के चारों अंताखकोणों का योग 360 अंश होता है दूसरा किसी समानतर चतुर्भुज का विकर्ण उसे दो सरवांग सम्त्रिभुज में बाढ़ता है तीसरा चतुर्भुज निम्नलिखित प्रकार के होते हैं समानतर चतुर्भुज सम्चतुर्भुज सम्लंब चतुर्भुज आयत और वर्ग चौथा एक चतुर्भुज समानतर चतुर्भुज होगा यदि सम्मुक भुजाओं का प्रत्यक युग्म बराबर हो या सम्मुक कोड़ों का प्रत्यक युग्म बराबर हो या विकर्ण एक दूसरे को सम्दिभाजित करते हैं या सम्मुक भुजा का प्रत्यक युग्म बराबर और समानतर हो पांचवां, आयत के विकर्ण एक दूत्रे को सम्दिभाजित करते हैं और बराबर होते हैं, वह इसका विलोम भी छटवां, वर्ग के विकर्ण एक दूत्रे को सम्कोर्ण पर सम्दिभाजित करते हैं और बराबर होते हैं, वह इसका विलोम भी साथवा, सम चत्रभुज के विकर्ण एक दूसरे को सम कोड़ पर सम्दिभाजित करते हैं वह इसका विलोम भी आठवा, किसी त्रभुज की किनी दो भुजाओं के मद्द बिंदों के मिलाने वाली रेखा तीसरी भुजा के समांतर और उसकी आदी होती है